नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, जब भी ज्योतिष में या जन्म कुंडली में शनि की चर्चा होती है, शनि एक तरफ से तो न्यायकारक ग्रह है, हमारे कर्म के स्वामी हैं, कुंडली के दसवें और ग्यारहवें भाव पर आधिपत्य रखते हैं और अधिकतर कुंडली कुंडली के भावों पर अपना कंट्रोल रखते हैं। तो शनि के बारे में लोगों की धारणा ये हो जाती है कि शनि जब भी किसी भाव पर दृष्टि डालेंगे तो उस भाव से संबंधित जातक के जीवन में संघर्ष पैदा करेंगे ही करेंगे। ये सच भी है। बड़ी संख्या में इस तरह के मामले देखने को मिलते हैं कि शनि जिस भाव पर दृष्टि डालते हैं उस भाव के फलों को विलंबित करने का या उन्हें बिगाड़ने का काम शनि कर दिया करते हैं। न्यायकारक है, इनका काम जातक के सामने चुनौतियाँ प्रस्तुत करने का है। अब यहाँ पर बात यह आती है कि जातक को जीवन भी जीना है और उस तरह से जीवन जीना है जिस तरीके से जीवन को जिया जाना चाहिए। यह है शनि का मूल मंत्र। कलयुग में अधिकतर लोग शनि के इस दिशा निर्देश का पालन नहीं कर पाते और परेशानियों का शिकार लगातार होते चले जाते हैं। उसके बाद में बात यह आती है कि शनि के कारण ये काम खराब हुआ या शनि की दृष्टि के कारण हमारा ये काम खराब हुआ, जबकि शनि के दिशा निर्देशों का पालन न करने के कारण ऐसे हालात बनते हैं जिसे हम परेशानी का कारण मानते हैं। क्या दोस्तों ऐसा भी कुछ है, जन्म कुंडली के अंदर ऐसा भी कुछ छुपा हुआ है कि शनि के कारण जातक परिवार में ऐसा सिक्का जमा ले, ऐसा नाम कमा ले कि वो अपने परिवार के प्रत्येक सदस्य की नजर में एक अलग मुकाम हासिल कर ले, या ये कहा जाए कि परिवार का एक चहेता सदस्य बन जाए, सबकी पसंद बन जाए। दोस्तों, ज्यादातर कुंडलियों में देखने को मिलता है कि शनि की दृष्टि लग्न पर हो तो जातक कुछ आलस की प्रवृत्ति जातक के अंदर आ जाती है। ये बिल्कुल सही बात है। शनि की दृष्टि लग्न पर होना या लग्नेश पर होना, ये एक जिसे कहते हैं कि ठीक है, मैं काम को अभी करता हूँ, कल कर लूँगा या सोचता हूँ, देखता हूँ, इस तरह की प्रवृत्ति को जन्म देता है। शनि काम का स्थगन देर से होना या ना होना दिखाते हैं। लेकिन जब भी किसी जातक के लग्न पर शनि की दृष्टि पड़ती है, उस जातक के अंदर एक विलक्षण गुण प्रदान करते हैं शनि, और वो विलक्षण गुण जो कई कुंडलियों में एनालिसिस करने पर मिलता है, देखा जाता है कि शनि जातक को अपने परिवार के प्रति, अपने दायित्वों के प्रति, अपने जो भी उसकी आसपास के वातावरण में उसकी लाइबिलिटीज बनती हैं, उसके कर्तव्य बनते हैं, उसके प्रति सचेत करता है। जातक को अपने कर्म को निभाने या कर्तव्य को निभाने की शक्ति और प्रेरणा और समझ शनि के द्वारा ही प्राप्त होती है। जातक जातक की कुंडली में यदि लग्न के स्वामी पर और लग्न पर शनि की दृष्टि हो और ऐसे शनि पर बृहस्पति की दृष्टि पड़ जाए तो ये एक जातक के अपने परिवार के प्रति, अपने कर्तव्यों के प्रति, अपनी सूझबूझ, अपनी नैतिकता के प्रति समर्पित होने का प्रमाण है। दोस्तों, जो स्क्रीन पर आप कुंडली देख रहे हैं, उस कुंडली में शनि कुंडली के सातवें स्थान में है। शनि शुक्र की राशि में बैठे हैं और लग्न के स्वामी मंगल कुंडली के चौथे भाव में बैठे हैं। यहाँ पर परस्पर शनि और मंगल दोनों की दृष्टि एक दूसरे पर पड़ रही है। यहाँ शनि और मंगल का संबंध मजबूती के साथ बन रहा है। ये जातक अपने परिवार में अपने विचारशीलता, अपनी सूझबूझ के लिए काफी अच्छे तौर पर जाना जाता है। हालाँकि ये जातक थोड़ा सा क्रोधी स्वभाव वाला, यहाँ पर चौथे भाव में मांगलिक दोष बन रहा है, थोड़ा सा क्रोधी स्वभाव वाला ये जातक अवश्य है, लेकिन सही बात करना और तथ्यपूर्ण, तर्कपूर्ण बात को करना इस जातक का स्वभाव है।
दोस्तों, बृहस्पति कुंडली के तीसरे भाव में बैठे हैं, जबकि बृहस्पति अपनी नीच राशि में है और कुंडली के सातवें भाव में बैठे शनि के ऊपर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि पड़ रही है। इस देवगुरु की दृष्टि ने जातक की सूझबूझ को, या ये कहा जाए कि शनि की शक्तियों को बढ़ाने का काम यहाँ पर किया है और शनि की नकारात्मक शक्तियों को नहीं, सकारात्मक शक्तियों को बढ़ाने का काम यह देवगुरु बृहस्पति कर रहे हैं। क्योंकि देवगुरु बृहस्पति कुंडली के दूसरे भाव के और पांचवें भाव के स्वामी हैं और पंचमेश होकर अपने भाव से लाभ स्थान में, ग्यारहवें स्थान में, यानी कुंडली के पराक्रम भाव में बैठे हैं। तो इस जातक का सदैव पराक्रम इस तरह का होता है कि ये कोई भी काम जातक करता है पूरे सूझबूझ के साथ करता है, बहुत धैर्य के परिचय देता है और ज्यादातर इस जातक के जो काम होते हैं वो परिवार हित में होते हैं। परिवार के सदस्यों की देखभाल करना, उनकी चिंता करना, अपनी पर्सनैलिटी में उस जातक से कहीं कोई ऐसी बात ना हो जाए जो उसके व्यवहार को समाज में खराब करे, इस चीज का ध्यान रखना। तो दोस्तों, शनि एक ऐसे ग्रह हैं जो जातक को इस बात का भान कराते हैं कि उसे किस प्रकार का आचरण करना उचित होगा, उसे किस प्रकार से अपने जीवन को आगे बढ़ाना है, किस प्रकार से उसे अपनी दायित्वों का निर्वाह करना है, किस प्रकार से उसे अपने समाज में अपने परिवार का और अपने मान सम्मान का एक स्थान बनाना है। दोस्तों, जिस जातक की यह कुंडली है वो जातक जो उसका उसका एजुकेशनल उसका लेवल है, उससे ज्यादा उस जातक को मान सम्मान प्राप्त है। ये सब शनि की दृष्टि लग्न पर होने के कारण और शनि की दृष्टि लग्न के स्वामी मंगल पर होने के कारण और शनि के ऊपर बृहस्पति की दृष्टि का होना इस बात को पुख्ता करता है कि ये जातक एक बहुत शानदार और बहुत अच्छे सोच विचार वाला, विचारधारा वाला व्यक्ति है।
तो दोस्तों, ये है वो ग्रह स्थिति। जब भी जन्म कुंडली के अंदर शनि की दृष्टि लग्न पर और लग्नेश पर या लग्नेश पर शनि की दृष्टि हो और शनि के ऊपर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि आ जाए तो अक्सर ये देखा जाता है कि जातक निश्चित तौर से अपने परिवार के, अपने कर्तव्यों के, अपने मान सम्मान के प्रति पूरी तरह से समर्पित होता है। तो दोस्तों, शनि से ये जुड़ा विलक्षण गुण या शनि का ये विलक्षण गुण आपको यदि अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।